क्या हम उस क्रिया के बिना जान सकते हैं जिसे हम रंग कहते हैं और जिसे हम देख सकते हैं? क्या देखना जानने का एक तरीका है? न केवल दृश्य बल्कि स्पर्श, गंध आदि अनुभव। तो यही है जागरूकता की गतिविधियों और संज्ञान के संगठन का तरीका। आइए आज एक प्रयोग का प्रयास करें जो पदार्थ की अंधविश्वास से परे जाने की कोशिश करें। तो अब अपने आप से निम्नलिखित सवाल पूछें, इसके बारे में क्या आपकी राय है? क्या हम उस क्रिया के बिना जान सकते हैं जिसे हम रंग कहते हैं और जिसे हम देख सकते हैं? क्या रंग को उस क्रिया के बिना जाना जा सकता है जिसे हम देखना या छूना कहते हैं? और जब जवाब आपके लिए स्पष्ट हो तो खुद से पूछें, क्या देखना जानने का एक तरीका है? और फिर खुद से ये सवाल पूछें, देखने वाला क्या है? और आपने स्वतंत्रता का टिकट प्राप्त किया है, क्योंकि देखने वाले, देखने करने और दृश्य में एकता अनिवार्य होती है। सब कुछ है, देखने की गतिविधि है, जो जागरूकता का एक परिवर्तन है, जो रूप, प्रतिभाएं, आकार और वस्तुओं के रूप में खुद को जानता है और देखने वाले के रूप में भी खुद को जानता है। अगर यह स्पष्ट है तो यह हर अनुभव के लिए सत्य है जो हमारे पास होता है, न केवल दृश्य बल्कि स्पर्श, गंध आदि अनुभव। तो यही है जागरूकता की गतिविधियों और संज्ञान के संगठन का तरीका, जिसे हम देखना, सुनना, चखना, सूंघना, महसूस करना, लेकिन जानना, महसूस करना कहते हैं और इसे समझना भी कहते हैं। और शांति, उसके साथ थोड़ा सा धारणा, इरादा, ध्यान, समाधि, अतीत से पार जाना, स्वतंत्रता और आनंद और सत और चित्त का टिकट है। ये टिकट शांति, ध्यान, आनंद और सत्य के मार्ग पर आपको ले जाता है।